बिग बॉस ओची टी की शुरुआत भी तेरा विवार को हो चुकी है करन जोहर ने बता और होस्ट लोगों का दिल ही जीतिया एक एक करके सभी कंटेंस्टन घर के अंदर आ चुके हैं और पहले ही दिन घर के अंदर कुछ ऐसा हुआ कि हर कोई दंग रह गया दरसल करन जोहर के सामने ही दिव्या अगरबाल और प्रतीक सहलचपाल आपस में ही भीड़ गए और घर के अंदर भी ये लड़ाई होती ही रही शो में एंट्री माने के कुछ समय बाद ही दिव्या ने प्रतीक को देखते ही कहा कि वो उसके पिछले शो का साथ ही रह चुगा है प्रतीक को ये बात अटपटी लगी उन्होंने सब भी के सामने बताए कि दिव्या ना तो उनका फोन उठाती थी और ना ही उनके मैसेज का रिप्लाई करती थी ऐसे में वो यहाँ पर आकर ऐसा क्यों कह रही है मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा वो यहाँ पर दोस्ती का हाथ बढ़ाने की तो बिलकुल ना सोचे क्योंकि जब वो बाहर ही मुझे नहीं जानती थी तो मैं यहाँ भी उससे अंजान ही बन कर रहूंगा बताने प्रतीक सहचपालो दिव्यागरवाल बिग बॉस से पहले S of Space में दिख चुके हैं बिग बॉस OTT के घर में जाते ही दिव्यागरवाल बाकी कंटेंस्टेंट से प्रतीक के बारे में बात करने लगी उसके बाद फिर से प्रतीक उनसे भीड गए देखते ही देखते बात काफी बढ़ गई और दिव्यागरवाल ने सभी के सामने प्रतीक को गाली तक दे डाली जी हाँ पहले ही दिन दिव्यागरवाल ने अपना रूप दिखा दिया और अब हर कोई हैरान है कि दिव्या ना जाने इतने दिन क्या क्या करने वाली है दिव्या से हर कोई डरन प्रतीक खुद को कंच्रोल ने कर पैनों ने अपना खाना ही फेक दिया राकिश बापट और करण नाज जैसे कई बाकी कंटेस्टन ने प्रतीक सहचपाल को दिव्यागरवाल से दूर किया और उन्हें शांत करवाया जैसे तैसे मामला तो समल गया लेकिन अभी भी फैंस को धक धकी लगी हुई है कि आगे ये दोनों जम कर लडाई करने वाले हैं दिव्यागरवाल को कोई कनेक्शन नहीं मिल पाए और इसी वज़ए से करण जोहर ने उन्हें एक हफते के नॉमिनेच कर दी आप देखना होगा कि दिव्यागरवाल इस एक हफते में दशोग का दि खुबसूर्ती की वज़े रही है। वो अपनी एक्टिंग और सिंगिंग बीक ही रही है। धड़ा धड़ शियर की जा रही है शोशल मीडिया पर अक्ष्रा की फोटोस खुब वाइरल हो रही है दरसल उन्होंने बाथ टब में शूट कराया है और ये फोटोस उनके फैंस को काफी पसंद आ रही है बाथ टब में अक्ष्रा बाइंड ग्लास लिएने जरा रही है उनकी खुबसूरती साफ दिखराई दे रही है साथ इन्होंने कैप्शन में लिखा एडवेंचर की शुरुआत हो चुकी है साथ इन्होंने ये भी लिखा कि बाइंड ग्लास में आप पल जूस है इसलिए लोग चिल करें और जादा ना सोचें अक्ष्रा ने पहले ही कलेर कर दिया अब आप सोच लीजिए कि बिग बाउस में अक्ष्रा का क्या होने वाला है बिग बाउस के न्यमों की अक्ष्रा को कही न कही अब आदत भी लगई है जिस तरह से बिग बॉस में लोगों को ट्रोल किया जाता है वादत अक्ष्रा ने पहले ही डाल लिया आपको उतादे इन दिनों अक्ष्रा बिग बॉस OTT को लेकर बहुत जादा सुर्ख्यों में है जिसे करण जोर होस्ट करने वाले है आपको उतादे आक्ष्रा सिंग की बिग बॉस OTT में एंट्री होती है तो शो को भोजपुरी सिनेमा के सुपरस्टार को बलाने का फैदा ज़रूर मिलेगा अक्ष्रा सिंग अपनी बेबाक राई के लिए जानी जाती है काफी टाइम से उनका नाम भोजपुरी एक्टर पावन से इन से जोड़ा जा रहा है वहीं बिग बॉस में अक्ष्रा की एंट्री वीग बिंदास हुई थी उसमें अक्ष्रा सीधे साबत प्रकहती नज़र आ रही है कि भोजपुरी एंड़स्ट्री का आप लोगों ने बहुत मजाग बना लिया अब मैं अच्छे अच्छो की बैंट बजाने वाली हूँ अब देखना होगा क्या बाकई मैं आक्ष्रा बिग बॉस के घर में आके लोगों की पोल खोलेंगी क्या करने वाली आक्ष्रा आप भी उनके लिए कॉमेंट जरूर करें टीवी इंड़स्ट्री का सबसे ज़्यादा फेमस रियालिटी विग बॉस पंदरा के शुरू होने में बस कुछ ही दिन बाकी रह गए है ऐसे में मेकस टीवीक से लेकर भॉच्पूर इंड़स्ट्री के स्लैप से शोक में हिस्सा लेने के लिए बातचीत करें इतना ही नई शोका हिस्सा बनने के लिए इन स्लैप को अच्छी खासी रखम भी ओफर करें हाली में भोच्पर इंडिस्ट्री की जानी मानी एक्टर्स अक्षरा सिंग से भी शो में आने की बात की गई तो उन्हों ने अपना बयान दिया है बीते कई दिनों से खबर आ रही है कि बोच्पर इंडिस्ट्री से इस बार अक्षरा सिंग सल्मान खान के रियालिटी शो में बहुत और कंटेस्टेंट दिखाई देंगी इन अवाओं के बार जब अक्षरा सिंग से बात की गई तो उन्होंने ऐसा जबाब दिया कि उनके फैंस को जटका लग गया फैंस काफी वक्त से उमीद लगायते कि अक्षरा सिंग आएंगी तो उन्हें कोई नई पहचान जरू मिलेगी और हो सकता है कि उन्हें वाले वूर्ण में सीधा जाने का मौका मिले लेकिन अक्षरा सिंग ने शायद ये मौका गवा दिया है अक्षरा सिंग की इस खबर से फैंस को मानो अटैक पड़ गया अभी अक्षरा स्यूटिंग सेट पर पहुची भी नहीं कि उन्हें लेकर फैंस में काफी दिल्चस भी दिखाई दे रही है अक्षरा के सेट पर आने से उनकी जिन्दगी के कई चौक आने वाले खुलासे भी हो सकते हैं फैंस भी चादे कि अक्षरा सिंग बिग बॉस पंद्रा में आकर अपने एक अलग पहचान बनाए और दिखाएं कि वो किसी से कब नहीं है बोचपुरी की कई फिल्मों में अक्षरा अपनी दमदा पोफोर्मेंस से दश को कुलबा चुकी हैं हाली में अक्षरा सिंग संग अलग होने के चलते सुर्खियों में थी और स्क्रीन के राव ओफ स्क्रीन भी इनकी जोड़ी हिट दिखाई थी इनके रिलेशनशिप तब खत्म हुआ जब पवन सिंग ने शादी रचाली साल 2019 में दोनों का ब्रेक अप हुआ था जिस पर हाली में अक्षरा सिंग ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि उनका और पवन सिंग का रिलेशन काफी मजबूत था दोनों के बीच एक कॉन्टरेक्ट बेस रिलेशनिशिप बना हुआ था जो खत्म हो गया आपको अधादे बिग बॉस ओटी टी को पहली कंफर्म कंटेंस्टन मिल गई है जो की वॉलिवूट की मशूर सिंगर नेहा मसीन है खबरें की रोबोट बहुर रिद्धिमा पंडित भी अपने प्रोमो शूट की तयारी कर चुकी है बिग बॉस ओटी टी को करण जोर होस्ट कर रहे हैं तो आप भी बिग बॉस पंदरा को लेकर कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं कॉमेंट बॉक्स पे अपनी राइज जरूर दे मशूर अदाकारा माहिका शर्मा अकसब विबादों से घिरी देखी जाती है इंटिमेट सीन से लेकर हर किसी पर तंच कसने में भी माहिका शर्मा सबसे आगे नज़र आती है लेकिन आप वो बहुत दूर जा चुकी हैं यहां इस इंडस्ट्री की हरकतों से परशान होका उन्होंने अपनी अलग जेने बना लिया दरसल माहिका शर्मा को बिग बॉस पंद्रा के लिए ओफर बेजा गया था तो इन्होंने इसे गंदेगी बता कर साफ मना कर दिया जिहां शोशल मीडिया पर बेहत बोल्ड फोटो अप्लोड करने के बाद आप माहिका शर्मा बिग बॉस को अश्लील बता रही है माहिका शर्मा ने बताया कि बिग बॉस में किसी को भी किसी से जोड़ा जाता है यहां लड़ाई जगड़े भी होते हैं और अश्लील कॉमेंट भी पास किये जाते हैं इस शो में कई स्टार्स की इमेज बहुत गंभी कर दी जाती है इसलिए वो इस शो में नहीं आना चाहती है आपको अधादर शो बिग बॉस ओटी टी आर्ट अगस से बूट पर शुरू होने वाला है इस शो को करन जोहर होस्ट करेंगे जब से शो का एलान हुए तब से फैंस जानने के लिए बेताम है कि कंटेंस्टन के तौर पर कौन कौन इसमें हिस्सा ले रहा है खेर इंटरनेट पर कई मशूर हस्तियों के नाम तीचर चाहें तीजी से हो रही है लेकिन इस में से किसी ने भी इस शो में आने से मना नहीं किया है लेकिन माहिका शर्मा ने साफ मना कर दिया है बताया जाते है कि माहिका शर्मा ने पहले खुद बिग बॉस OTT के लिए संपर किया था बाद में उन्होंने इसे रिजेक्ट भिकर दिया क्योंकि वो इसके टीवी वर्जन में हिस्सा लेना चाती हैं जिसे सलमान खान होस्ट करेंगे बता दे बिग बॉस ओटीटी छे सप्ता के लिए बूट पर दिखाया चाएगा और बाद में से टीवी पर बिग बॉस पंदरा के तौर पर ऑन येर किया जाएगा जब महाईका शर्मा से इस बारे में पूछा गया तो एक्टरस ने बताया कि मुझे शो के लिए संपर्ट किया गया था लेकिन मैं ओटीटी पर नहीं आना चाती हूँ और ये शो कैसा हो सकता है मैं वहां बिल्कुल फीट नहीं होती हूँ मैं संसकारी हूँ और मैं टीवी पर अच्छा कर सकती हूँ मैं टीवी दर्शुकों को अच्छे सेंटर्टेन्मेंट कर सकती हूँ